तो जब 1500 इस्वी में अकबर ने चित्तोडगर दूर्ग पर हमला किया था तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही अच्छे होने वाली और बहुत ही इंफोर्मेशन टाइप होने वाली है आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं चित्तोडगर के जितने भी दुर्ग के द्वार है यहां से आपको साथ द्वार मिल जाएंगे उसके बाद आपको सूरजपोल मिल जाएगा एक महरमंगर के आप पर पीछे एक और गयट मुख्ये चार द्वार है के छोड़ पीप चढ़ने के जुब भी रचे हैं उसारे हम बटाइएंगे छितोड़ पर किन जा जा खिए कितने रस्ते उतल्ड चट्था तो आज हम वो सारी आपको इस वीडियो के अंदर भीडिए प्टाइंगे फुल डीटेल के साथ और पहला जो यह रास्ता है यहां से आपको हम चालू करेंगे यहां से साथ गेट है तो साथ गेट की क्या नाम है कैसे नाम पड़ा इनका सब कुल बताएंगे तो वीडियो एंड तक देखना इसकी मत करना यह जो गेट ना यह पिछवाला गेट है मुक्यदवार उदर पोल है और में महां के भी बहुत सारी इंफर्मेशन है अलाउद दिंकिल जी ने बुस्तरफ से हमला किया तो आप वीडियो को पूरा देखिए और सारी डीटियल आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो एंड सक बने रहे है चलते है तो अभी हम जागड़े है चितोरगड़ के दूरगे का पहला दुआरे जिसका नाम पाड़न पॉल है और इस गेट की कहानी बोस्ती एतियासिक है जिसमें चितोरगड़ पे एक बार भयंकर यूद दुवा था एसे बहुत सारे यूद है तो एक बार जो भीशन यूद दुवा था उसमें खून की न चितोरगड़ दूरगड़ के दूसरे दर्वाजे पर और यहां का इस्तियास भी बहुत ही अच्छा है जिस्ता आपको भी करा होगा फिस्ते जो आपको खेजित्री वाली घूमई दिख रही है वह सी जैमल जी की है और उसी के बार आपको चार सुप्रे वाली एक और घू जैमल जी का पेर अकबर की गोली से गायल हो चुका था जिसकी वज़े से अगले दिर्वा युद्ध में सल्ला जी के तंजे पर बैटकर उन्हें युद्ध लड़ा और युद्ध के अंतिन सांस तक अपने युद्ध में अड़ रहे और यही पर उनकी मस्ती हो गई अपनी भूमी के लिए उन्हें कितना बलीदान दिया तो उन्हीं के नाम से चित्रगर दुरुकर का उच्छा रखा गया है चली अब हम चलते हैं चित्रगर दुरुकर के तीसरे दरवाजे पर और आपको उसका हित्या बढ़ाते तो दोस्तों इस किले पर चड़ाई करते ह दुरुकर के तीसरे दरवाजे पर जिसका नाम है हनुमान पोल यहां पर प्रातिन श्वीय पाला जी का मंदीर है उसी के नाम से इसका नाम हनुमान पोल रखा गया है और जैसा कि आप देखके तो इन दरवाजे के उपर पूराने टाइम में बहुत बड़ी-बड़ी मशा तो दोस्तों अभीड़म कड़े चित्ती और दुरुकर के चोथे दरवाजे पर जिसका नाम है गणेश पोल जी हाँ गणेशी के मंदिर ही इसका नाम रखा होगा वे शक तो यहां पर अगिणजी का उन्हीदि के आंन अब चलते हम आगे बड़े दर्वाजे पर इसका नाम है आगे बताएंगे तो दोस्तों इतियास को जानते हुए हम पहुच चुके चितोरगर दुर्गी के पांच में दुवार पर जिसका नाम है जोला पॉल तो इसका इतियास वह जोड़ देने वाला तो में आपको जोरो चोरो से चुनिए तो इसकी यह कानी कि यहां पर रस्ता देख रहा है तो यहां पर हाथ गोड़े और से जब चड़ाई करते थे था उन तो उनको भोड़ लगाना पड़ता था जैसे दो आपको इस गेट के बारे में बताने के लिए तो यह पांच मोथ इसी के पास में छट्टा दुआ रहे हैं जिसका नाम लक्ष्मन पोल है लक्ष्मन फोल उस केट दर्वाजे का नाम इसके लिए रखा हुआ है क्योंकि वहां पे लक्ष्मन जी का छोटा सा मंदीर है जो कि अब बंद बढ़ा हुआ है तो इसके बारे में आपको जानकारी नह पास है तो चलते हैं साथ जो दर्वाजे पर जो की चित्तर दूर्ग का अंतिम दौर है तो यहां पर दूर्ग कर नाम है स्री राम जी का दौर राम पोल यहां पर राम जी का एक मंदीर है हमारे हिंदु के स्वराज श्री राम जी का मंदिर, उन्हीं के नाम से यहां का राम, रामपोल रखा गया है यहां से अगर आप आते हो तो आपको लेफ साइड में बस्ती मिलेगी जहां पर लोग रहते हैं और राइट साइड में आपको किल्ले का साथ दरवाजे ही नहीं है बहुती बड़ा चित्रोगगा किल्ला है पूरा घुमा हुआ है तो अगर आप आओ तो देखो बहुत इच्छा किल्ला है अब हम चलते हैं सुरज पोल पर महा का इतिहास क्या है मही सायत अलावत दिन खिल जी चित्तोडगड़ पर चलिए बताते ह हुआ हुआ है तो दोस्तों अबिर्म आ चुके हैं सुरेज पोल पर तो यहां का क्या इत्यास है मापको बताते हैं जोड़तार रहे जैसे साथ दरवाजे उस तरफ है वेसरी साथ दरवाजे इस तरफ भी है पर हे नहीं वह थे क्यले का जो फैस अरिया वह यह है तो सभी युद्ध इस सा की जाती थी और यहां पर भी साथ ही दर्वाजे जो भी तूट चुके हैं पुरी तरह से कुछ कुछ दर्वाजे बच्चे हुए तो कैसे तूटे हैं किसने हमला किया था सब आपको बताएंगे तो वीडियो को देखेगा और अभी दर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय आठवी से सौलवी सफ्थाफदी के जो राज परिवार थे वह यहां पर रो जाके सूरी देवता की पूझा करते थे और यही से सूरज उकता था तबी से इसका नाम सूरज पूल पढ़ गया है तो यहां से भी साथ दर्वाजे तो दोस्तों अभी रम खड़े हैं सूरज की जगहा पर जो की चित्तोरगर दुर्ग का मुख्य दौर हुआ करता था पहले के टाइम पर अब नहीं रहा है तो यहां पर साथ दर्वाजे हैं जो भी नहीं है वो तूट चुके है अलावदिन खिल जी न जब राणी पंदमनी की सुंदरता के बारे में सुना और उन्ह से हार मिली हार मिलने के बाद वो थोड़ा आक्रोश में गुस्से में रहा तो 23 महीने बाद वापस आया और 6-6 महीने तक उसने यहां पर डेरा बना के रखा और पूरी लाल सा रखी राणी पंदमनी को देखने की फिर एक बार उसने रादन सिंग जी से कॉंट्रो करके बा पागल सा हो गया और फिर उसने वापस से हमला करवाया चित्वर गड़ पर और बहुत बहेंकर यह दुवा जिसके बाद अलाव दिन खिल जी ने रतन सिंग जी को दोके से मारा और चित्वर दूर कर दिया सभी दरवाजे तैस नैस कर दिये उसके बाद राणी ने अपने आदमर्स रक्षा के लिए कई राणियों हजारों राणियों के साथ जोहर कर लिया जिससा कि आपने राणी पदमनी पिच्छर देखी होगा और आपको बता होगा तो बहुत ही भेंकर युद्ध था और अपने गोरों की रक्षा के खातिर सभी राणिया जलती आग में किसरा द्वार जो है वह है मोहर मंगरी का जो की बनावाया गया था वह भी बंद है म्रगवन के साथ से बंद कर रहा है तुरिस्म के लिए तो अब हम चलने वाले हैं चोते दर्वाजा पर हुआ को कोई भी गाइड लेगे नहीं जाएगा ना श्त गया होगा एगी जंगलो से दिखा देंगे तो दोस्तों अब माचुके इस कच्चे रास्ते पर जो की आपको आने के लिए मिलेगा रातन सिंग महल के पीछे से रास्ता है तो देख सकते हो आप रास्ता कि इतना उबड़ खाबड़ है और कच्चा रोड़े बिल्कुल अब यहां से पूरा रास्ता नहीं को आप आप चाने के लिए आप आपको किले की जोडीवार को के रास्ता पास-पास में से होके जाना पड़ेगा तो देख सकते हो इस तरह देखो खाई यह निचे बहुत ध्यान से अना अगर आप आओ तो मतलब हम यहां से निचे गिर गए तो हम काफी चोट लगने वाली है सिर्फ आपके लिए हम यहां पर आये हैं आपको दिखाने के लिए रास्ता देख सकते हुआ बहुत ही भेंकर है फुरा फोन हिल रहा है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें हमें अच्छा लगेगा और अब चलते हटावा चोते वाले गेट पर बहुत ही जाड़ पुसे यहा यहां पर भी भगवान के स्थान बने हुए हैं देख सकते हैं तो चलिए फटाफट आपको दिखाते हैं तो दोस्तों इती देर हम ढूंड रहे थे दर्वाजा कहां पर दर्वाजा तो जाड़ियों के पीचिस कुसा हुआ आगे उसके पेड़ ड़के हो जैसा कि आप सब्सक्राइब कीशल आपको बताते हैं कि यहां पर भी मान पूरा साइड है यहां पूरा आप कितना खूपया रास्ता है हमें भी बहुत टाइम पेले बता चलाता है आपको तो पता होगा ने क्योंकि आप दोस्तों यह था हमारा ताटो दरवाजे सूरजपोल और चोतह दरवाजा पांचा दरवाजा मरगवन का है तो दिखा नहीं पाएंगे वीर उसके लिए विडियो बनाके यह और आंदा जाने का होगा तो वीडियो कैसी लगी लाइक करेजिएगा चैनल को सब्स्प्राइक ब तो हम हर हद्ते वीडियो डालेंगे कैसे भी करके आपके लिए हम अच्छा लगेगा पर आपके लाइक ने टेगिए यह भी यूज करने की वह भी वीडियो डालेंगे आपको तो फोल्प वीडियो को एंड करते हैं जय महादेव कि नहीं हमारे साथ